हाँ तो बॉस, इस साल की मोस्ट अवेटेड और सबसे महंगी web series Heeramandi the diamond bazaar Netflix पे रिलीज हो गई है। ये संजय लीला भंसाली का चौदह साल पहले देखा गया सपना है, जिसे उन्होंने इस साल सच कर दिया है। सीरीज की स्टार कास्ट इतनी बड़ी है कि आप याद नहीं रख पाओगे, और बड़ी सिर्फ स्टार कास्ट नहीं है बल्कि बजट से लेके सेट तक सब कुछ शानो शौकत से दिखाया गया है। भंसाली साहब ने अब तक का सबसे बड़ा सेट बनाया इस सीरीज के लिए, जिसके लिए उन्होंने सिर्फ सत्तर करोड़ तो सेट पे खर्च कर दिए हैं, जो कि पैसा वसूल भी लगता है सीरीज में। एक बार आप heeramandi के सेट को देख लोगे तो भूल नहीं पाओगे, मेरी गारंटी है। क्या ग्रेंजर सेट बनाया है, एकदम लाजवाब। लेकिन सीरीज को देखने के लिए आपको भर भर के पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि टोटल आठ एपिसोड है इस सीरीज में, जो कि लगभग एक एक घंटे के हैं। इस सीरीज में heeramandi की सबसे बड़ी तवायफ है रेहाना बेगम यानी सोनाक्षी सिन्हा, जिनसे बाजार की सारी तवायफ डरती हैं। लेकिन अगले ही पल ये सबसे बड़ा ओहदा मल्लिका जान यानी मनीषा कोइराला संभाल लेती हैं। लेकिन ये कैसे हुआ ये बता दिया तो स्पॉइलर हो जाएगा। सीरीज में माँ बेटी बहन का रिश्ता काफी बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है, जिनके हर एक किरदार में कुछ न कुछ खास देखने को मिलेगा आपको। साथ ही नवाबों का तड़का सीरीज में जान डाल देता है। जुल्फिकार के कैरेक्टर में शेखर सुमन, वहीं नवाब अली मोहम्मद के कैरेक्टर में फरदीन खान ने कमाल का काम किया है। heeramandi की कहानी दो तवायफ के बीच के जंग की है। एक ही परिवार की दो तवायफ बाजार की बाकी तवायफ के साथ कहानी को आगे बढ़ाती है। माँ बेरहम है, बेटियों के लिए दिल में कोई भी हमदर्दी नहीं है। एक बेरहम माँ मल्लिका जान जो की पहली बेटी को कोठे की शान बनाना चाहती है, बाकियों को घर की नौकर। मल्लिका जान का कैरेक्टर ऐसा बनाया गया है कि जिसे देख के आपको उनसे नफरत हो जाएगी, लेकिन यही सीरीज की जान भी है। नफरत है लेकिन वफादारी उससे ज्यादा है। बिब्बो यानी अदिति राव का मकसद अपनी माँ की विरासत को बढ़ाने के बजाय देश को गुलामी से आजाद कराना है। वहीं मल्लिका की बहन रेहाना की बेटी सोनाक्षी सिन्हा उनकी मुसीबत बढ़ाने का काम करती है। उनका मकसद एक ही है, मल्लिका का घमंड तोड़ना। इसके अलावा मल्लिका की छोटी बहन वहीदा यानी संजीदा शेख हर वक्त मल्लिका के हाथों जलील होती रहती है। सीरीज में ऋचा चड्ढा भी है, जो कि एक नवाबजादे के इश्क में पागल हो गई है। अब नवाब, अंग्रेज और आजादी की इस जंग में तवायफ की जिंदगी किस मोड़ पे आ जाती है, कौन अपने मकसद में कामयाब हो जाता है और कौन अपने मकसद में नाकामयाब होता है, ये जानने के लिए आपको सीरीज देखनी पड़ेगी। इस वेब सीरीज heeramandi की खासियत है संजय लीला भंसाली, जिनका विजन हमेशा की तरह शानदार है। डायलॉग से लेकर परफॉर्मेंस तक सब कुछ बेहतरीन है। कॉस्ट्यूम से लेकर सेट तक ऐसा है कि राजा महाराजा और उनकी रानियां भी फेल हो जाएं इसके सामने। एक असली तवायफ कैसी होती है इसे बेहतरीन तरीके से पेश किया गया है। हर एक तवायफ की जिंदगी को एक अलग कहानी देने की कोशिश की गई है। आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि किसे पसंद करें और किसे नापसंद। सीरीज की cinematography, colour grading, background music और उर्दू भाषा का जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया है उसके लिए भंसाली साहब की तारीफ तो बनती है। सोनाक्षी सिन्हा सीरीज में बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर में है, जो कि सस्पेंस को बनाए रखती है। मनीषा कोइराला का कैरेक्टर गिरगिट की तरह रंग बदलता है, पहले नफरत, बाद में दया और एंड में प्यार में बदल जाता है। ऋचा चड्ढा का कैरेक्टर छोटा है लेकिन असरदार है। मुझे शर्मिन सहगल का कैरेक्टर कुछ ज्यादा पसंद नहीं आया, उनके एक्सप्रेशन काफी बनावटी वाली फील देते हैं पूरे सीरीज में। लेकिन सबसे ज्यादा अगर कोई कैरेक्टर आपको हैरान करेगा तो वो है संजीदा शेख का। उनके एक्सप्रेशन और डायलॉग हर एक सीन में कमाल के लगते हैं, जो कि मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। बाकी अदिति राव ने भी काफी बढ़िया काम किया है, लेकिन नवाबों के कैरेक्टर को ज्यादा स्क्रीन टाइम नहीं दिया गया है, लेकिन जितना भी है ठीक ही लगता है।
अब बताते हैं कहाँ भंसाली साहब चूक गए हैं, सब कुछ बढ़िया होने के बावजूद कहाँ पब्लिक इसे नकार सकती है। तो सबसे पहले इसकी कहानी, जो कि बहुत ही स्लो है और काफी खींची हुई महसूस होती है। करीब आठ घंटे किसी सीरीज पे लगाना कोई आसान काम नहीं है। काफी ऐसे सीन है सीरीज में जिसकी जरूरत बिल्कुल भी नहीं थी, अगर उसे कट किया गया होता तो शायद एक एपिसोड कम हो जाता। कुछ भारी भरकम डायलॉग है जो कि हर दूसरे सीन में आ जाते हैं, जो कि आपको बार बार ये फील कराएगा कि ये रियलिटी नहीं है बल्कि एक सीरीज है। वही सीरीज को इतना रॉयल बना दिया गया है कि जिससे रियल फील नहीं होती है, क्योंकि यार ठीक है heeramandi एक रॉयल जगह थी मानते हैं, लेकिन भंसाली साहब ने इसे अल्ट्रा रॉयल बना दिया है। ऊपर से दो तवायफ की जंग में अचानक इनकलाब के नारे लगने लगते हैं, दुश्मनों के दिल में अचानक आया प्यार आपको हजम नहीं होगा। कुल मिला के सीरीज के आखिरी दो एपिसोड को अगर छोड़ दिया जाए तो पूरी सीरीज काफी ज्यादा स्लो है, स्क्रीन प्ले काफी जगह पे कमजोर देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपको भंसाली साहब की रामलीला, बाजीराव मस्तानी, देवदास पसंद आई है तो ये भी आपको जरूर पसंद आएगी। अगर कुछ कमियों को छोड़ दिया जाए तो ये सीरीज एकदम बढ़िया है। भंसाली साहब की मेहनत कमाल की है, आपको इस सीरीज को एक बार जरूर देखना चाहिए। मेरी तरफ से इस सीरीज को साढ़े तीन स्टार। अगर आपने देख लिया तो बताना मत भूलना कैसी लगी आपको। अगर वीडियो पसंद आए तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाना। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।